टीम इंडिया ने T20 वर्ल्ड कप जीत लिया है पुर्य देश भर में अभी तक जश्न का माहोल नजर आ रहा है भारतिये अलग अलग तरह से जीत की खुशी मना रहे हैं भारत ने शनिवाराथ फैनल मैच में दक्षण अफरिका को सात रन से हरा दिया था बारबाडोस के ब्रिजटाउन में हुए इस मैच में भारतिये टीम ने टोस जीत कर पहले बल्लेबाजी की और दूसरी टीम को 137 रन का लक्ष दिया वहीं साथ अफरिका ने 20 ओवन में 8 विकेट पर 109 रन बनाए टीम इंडिया की जीत पर प्रदेश भर में जशनिका माहोल है देराथ भारतिय टीम के फैन्स हातों में तिरंगा लेकर सडकों पर उतर आए भारत माता की जै वंदे मातरम इंडिया इंडिया के नारे गुल ज वहीं देश के पी-एम नरेंद्र मोदी ने भी टीम इंडिया को जीत की बदाई दी टीम इंडिया को इस भव्य विजय के लिए सभी देश वासियों की तरफ से बहुत बहुत बदाई आज एक सो चालीस करोड देश वासी आपके इस शांदार प्रदर्शन के लिए गर्व अनुभव कर रहे हैं खेल के मैदान में आपने वर्ल कप जीता लेकिन हिंदुस्तान के हर गाउं गली महले में आपने कोटी-कोटी देश वासियों का दिल जीत लिया और ये टूर्नामेंट एक विशेश कारण से भी याद रखी जाएगी इतने सारे देश इतनी सारी टीमेंट और एक भी मैच हारना नहीं ये छोटी उपलब्दी नहीं है आपने क्रिकेट जगत के हर महरती उनके हर बॉल को खेला और आपने शांदार विजय प्राप्त करते रहें एक के बाद एक विजय की स्परंपरा ने आपके होसले को दो बुलन कर दिया लेकिन इस पूरी टूर्नामेंट को भी रस्प्रत बना दिया रोचक बना दिया आपने शांदार विजय प्राप्त की हैं मेरी तरफ से मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं मैच जीतने के बाद कप्तान रोहित अपनी भावनाओं को रोक नहीं पाए जमीन पर हाथ पटकने लगे विराठ के गले लग कर रोए हारदिक पांडिया का गाल चूम अब इंडिया वर्ल्ड कप जीती है वहीं दूसरी तरफ टीम इंडिया को फिर से संगर्स करना पड़ रहा है टी ट्वंटी वर्ल्ड कप दोहजार चौविस में रोमांचक जीत के बाद टीम इंडिया को बार्बो डास में वापस लोटना था लेकिन तूफान बैरिल की व कंट्रोल बोर्ड द्वारा चार्टेट फ्लाइट से वापस लाया जाएगा बताया जा रहा है कि टीम के ब्रिज टाउन से शाम 6 बजे स्थानिये समय नुसार रवाना होंगे और बुदुवार को शाम 7 बश कर 45 पर दिल्ली पहुंचने की उम्मीद लगाई जा रही है दि वाडोस की प्रदहान मंतरी मिया मोटली ने PDI को बताया कि वी एरपोर्ट स्टाफ के संपर्क में है और जल्द ही सामान्य फ्लाइट्स को फिर से शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं तुफान बेरिल की वज़े से 210 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार से हवाई चल रही है जिसके कारण एरपोर्ट पर ऑपरेशन रोग दिये गए हैं भारतिय टीम ने 39 जून को T20 वर्ल्ड कप जीता और इस जीत के साथ उन्होंने 17 साल बाद च्रैमपियन का खिताब अपने नाम किया है अब आपको बताते हैं कैसा है ये तूफान हरीकेन बेरिल तूफान को सब से ज़्यादा खतरनाक माना जाता है क्योंकि इसमें क्लोकवाइज हवाओं का घुमाओ होता है इसे उशने कटी बन दिये चक्रवाद भी कहा जाता है यह एक तरह का चक्रवाद तूफान होता है जो समूंदर के ऊपर उठता है जब भी समूंदर का तापमान भड़ता है तो ऊपर मोजूद हवा गरम होकर उठ जाती है और वे जगय जगय खाली हो जाती है और फिर वाद थंडी हवा पहुचती है और चक्रवाद तूफान बनता है लेकिन जो तूफान उत्री अमेरिका और कैवेरियन आइलेंड में आते हैं उन्हें हैरीकेन कहा जाता है इसकी घूम कर आने वाली हवाई इसे ओर ज्यादा खतरनाग बनाती है। इस तूफान की वज़े से 257 किलोमेटर की रफ्तार से हवाई चल रही है। इतनी तेज से हवाई चलने वाली ग्रेविटी के फोर्स पर भी हावी हो सकती है। इस दोरान इंसान अपनी जगह से हिल सकता कि वहाँ कितनी तेज हवाई चल रही है। यानि एक सामान इंसान आसानी से हवा में उड़ सकता है। और इसे बीच टीम इंडिया फसी हुई है। वहीं भारत को वल्ड कप जिताने के बाद विरात कोहली ने T20 इंटरनेशनल से सन्यास ले लिया है। साउथ अफरीका के ख 26 रन की एहम पारी खेली। मैच के बाद विरात ने कहा यह मेरा आखरी T20 मैच था इसलिए उसी तरह खेला। अब नई जनरेशन बागदोर संभाले। विरात ने साउथ अफरीका के फाइनल में हीरो जैसी भूमी का निभाई है। इससे पहले वल्ड कप के साथ मैचों में उनका टोटल स्कोर पिछेतर रन था। अकेले फाइनल में उन्होंने छेतर रन की पारी खेल डाली। T20 वल्ड कप फाइनल के बाद रोहित शर्मा ने भी सन्यास ले लिया है। रोहित ने मैच के बाद प्रेस कॉन्फरेंस में कहा यह मेरा आखरी गेम भी था। अलविदा कहने का इससे बहतर समय नहीं हो सकता। मैं यह ट्रोफी बहुत चाहता था। इसे इस शब्दों में बया करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। रोहित विरात के साथ टीम के बाके खिलाड़ी भी एहम रहे लेकिन इंडियन क्रिकेट के इन दो दिगजों ने भारत की वर् कप की शुरुआ से पहले ही BCCI सच्चीव जैशाह ने एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि T20 वर्ल्ड कप में हम रोहित की कप्तानी में बारबाडोस में भारत का जंडा गाडेंगे। भारत के कप्तान ने बैच जीतने के बाद ऐसा ही किया। जैशाह की बाद तो स T20 इंटरनेशनल में लंबे समय तक खेलने के बाद दोनों ने इसे अलविदा कह दिया है। एहमों के पर तीन विकेट लेकर मैच इंडिया के पाले में करने वाले हार्दिक पंडिया भी कप्तान रोहित से गले मिले। रोहित ने उन्हें सीने से लगा लिया और किस बे किय हादे की आखों में आसु आ गए। मैच के बाद पूरी टीम जम करना ची। सेंटर ओफ अट्रेक्शन रहा विराट कोली और अर्षदीब का भांगडा। इसके बाद विराट कोली ने अनुषका शर्मा को वीडियो कॉल की और काफी देर तक बाच्छित करते हुए नजर आए। इस खासपल को सभी देशवाशियों ने देखा। सभी की आखे इस खासपल पर नम हो गई थी। जैसे ही बीसवा ओवर खत्म हुआ टीम इंडिया जश्न मनाने लगी। चंद पलों में कोच टीम का स्टाफ मैदान में आये। हर किसी ने एक दूसरे को बदाए मंच पर टीम इंडिया खुश थी और कप्तान रोहिट शर्मा का इंतिजार कर रही थी। रोहिट छोटे छोटे कदम भढ़ाते वे खुशी से भरे वे मंच पर आये और ट्रोफी लेकर जश्न मनाया। भारती कप्तान रोहिट शर्मा ने मैच जीतने के बाद पिछ पर साउथ अफरिका के विकेट कीपर बल्ले बाज क्विंटन डी को के साथ बाचित करते हुए भी नजर आये। कप्तान रोहिट शर्मा ने ट्रोफी जीत कर बेहत भावक पल को इंजोई किया। सबसे पहले उन्होंने हार्दिक पंडिया को गले लगाया। इसके बाद भी उ जश्न मनाया जा रहा है। पटाके भी फोड़े गए हैं और तिरंगा लहराया जा रहा है। कुछ जगह पर लोगों ने अबीर गुलाल पर उडाया। भारत की जीत के इंतजार में छोटे जोटे बच्चे देर रात तक जागते रहे। जैसे ही इंडिया वर्ड कप जीती उनके चेहरों पर खुशिया की रोनक आ गई। पूरी दुनिया ने सचिन तेनुलकेर के फैन के रूप में मशूर सुदीब बारबरडोस स्टेडियम में ही मौजूद थे टीम की जीत के बाद उन्होंने स्टेडियम में तिरंगा लहरा दिया। प्रधान मंतरी नरेंदर म पूरी टीम को जीतने की बधाई दी। वहीं पहले टीट्वेंटी वर्ल्ड्स चैंपियन कप्तान MS धोनी समेथ मोजूद और पूर्वे क्रिकेटरों ने भारते टीम को जम कर बधाई दी और उनकी तारीफ की। धोनी की कप्तानी ने भारत में 2007 में सावत अफरिका में पह टीम इंडिया को बधाई दी और इस सीट को उनके जनम दिन का गिफ्ट बताया। अगले महीने साज जुलाई को 43 साल की हो जाएंगे। मोधी ने रोहिट शर्मा को उनकी शांदार कप्तानी के लिए बधाई दी है और उनके टीट्वेंटी करियर की सराना की है। पीम मोध ने जस्पृत बुम्रा के योगदान की भी खूब तारीफ की है। मोधी ने भारते करकेट में उनके योगदान के लिए राहुल द्रविट को भी धन्यवाद दिया है।